Good morning dear students. Jai Swaminarayan. Today we will revise write the different addition statement. Different addition statement means आपको यहाँ पे आंसर दिया गया है आप और यहाँ पे एक नंबर दिया गया है, ये आपका आंसर है। तो आपको एक नंबर दिए गए हैं, यहाँ पे ज़ीरो है, यहाँ पे वन है, टू है, थ्री है। तो now you have to add the number and give answer. तो यहाँ पे आपको क्या करना है, ये वन नंबर यहाँ पे दिया गया है तो आपको यहाँ पे नंबर्स ऐड करके थ्री आंसर, आपको जो भी यहाँ पे आंसर दिया गया है वो लाना है। पहले तो ये आपको देखना है कि ये आपका आंसर है, ओके, ये आपका आंसर है। तो आपको क्या करना है, जो आपको ये नंबर दिए गए हैं, वन नंबर तो आपको मिले ही हैं, उसमें आपको दूसरे नंबर ऐड करके आंसर ढूंढना है। तो now you have to see here zero, तो ज़ीरो, ज़ीरो में how many numbers you have to add and find three answer. तो ज़ीरो में आपको कौन सा नंबर ऐसा ऐड करना है जिससे आपको थ्री आंसर मिलता है। तो ज़ीरो में हम लोग क्या ऐड करेंगे, ज़ीरो मीन्स कुछ नहीं, सो आपको ज़ीरो में वही नंबर ऐड करना पड़ेगा। तो ज़ीरो के थ्री के साथ एडिशन करेंगे तो ही आपको आंसर ज़ीरो मिलेगा। ओके, ज़ीरो के साथ थ्री नंबर को ही एडिशन करोगे तो ही आंसर ज़ीरो मिलेगा। Now next is, यहाँ पे आपको वन दिया है तो वन में कितने नंबर्स ऐड करेंगे तो आपको थ्री आंसर मिलेगा। तो you have to one, okay, now you have to count one two three. तो आपके पास वन है, आपके पास वन है, उसमें आपने क्या किया, टू फिंगर ऐड की। कितनी फिंगर ऐड की, टू। तो कितने हुए, वन टू थ्री। ओके, तो यहाँ पे क्या आएगा, कौन सा नंबर आएगा, two. One plus two is equal to three. ये आंसर मिल गया आपको। Now next is two. Two है आपके पास, अभी आप दूसरे तरीके से भी कर सकते हो। टू है, वन टू, अभी आपको कौन सा आंसर चाहिए, थ्री। वन टू एंड ये रहा थ्री। तो वन टू, टू तो आपके पास है ही, तो आपने कितने नंबर ऐड किए, वन। ओके, तो यहाँ पे वन नंबर आएगा। Okay, now next is three. तो थ्री ही आपको आंसर ढूंढना है, तो किसके साथ एडिशन करेंगे तो आपको थ्री आंसर मिलेगा। थ्री तो यहाँ पे है ही, तो उसको ज़ीरो के साथ एडिशन करेंगे तो आपको आंसर ज़ीरो थ्री ही मिलेगा। Okay, now next, next is four. ऐसे ही ये आपको करना है। क्या करना है आपको, वन नंबर दिए गए हैं, ये आपको उसका आंसर ढूंढना है। ज़ीरो में थ्री ऐड करेंगे तो थ्री आंसर आएगा। One plus two is equal to answer क्या मिलेगा, three. Two plus one is equal to three. आपको क्या करना है, आंसर ढूंढना है। क्या करना है, आंसर ढूंढना है। तो आपको ये नंबर्स दिए गए हैं, तो you have to find the answer. आपको नंबर दूसरे नंबर ऐड कर, एक नंबर के साथ दूसरे नंबर ऐड करके जो आपको आंसर दिए गए हैं वो ढूंढने हैं आपको। Okay, now next is four. Four zero plus, तो ज़ीरो के साथ आपको वही नंबर ऐड कर, ऐड करेंगे तो ही आपको फोर आंसर मिलेगा। ओके, ना वन प्लस तो वन। अभी आपको कितने नंबर लाना है, फोर, फोर आंसर लाना है। तो वन तो है ही, वन टू थ्री, उसके बाद वाले नंबर गिनो आप। वन है आपके पास, तो वन के बाद टू थ्री फोर, फोर यहाँ पे आ गया। वन तो है आपके पास, तो कितनी ऐड की, कितने नंबर ऐड किए, वन टू थ्री, थ्री। तो three, one plus three is equal to four. Okay, now next is two. Two में कितने नंबर ऐड करेंगे तो फोर आंसर आएगा। वन टू आपके पास है, टू नंबर, वन थ्री फोर, तो वन टू थ्री फोर, तो टू आपके पास है तो कितने ऐड किया, one two. Okay, now three plus, तो थ्री तो आपके पास है ही, उसमें फोर, तो कितने नंबर ऐड किए, वन, और यहाँ पे फोर नंबर तो है ही, तो क्या करेंगे हम लोग, ज़ीरो के साथ ही एडिशन करना पड़ेगा तो ही आपको आंसर मिलेगा फोर। ओके, वैसे ही ये एट फाइव सेवन सिक्स ऐसे ही आपको करना है। Zero plus eight is equal to answer मिलेगा एट। अभी वन प्लस आपको आंसर कौन क्या लाना है, एट, क्या लाना है, एट। तो आप क्या करेंगे, वन में कितने नंबर ऐड करेंगे तो एट आएगा। यहाँ पे वन है तो one two three four five six seven eight. अभी आपको एक वन नंबर तो दिया गया है तो एट में से वन तो है, तो one two three four five six seven, यहाँ पे One plus seven is equal to eight. वैसे ही टू, टू में आपको कितने नंबर सेट करने पड़ेंगे? One two three four five six seven eight. तो वन टू, टू तो है आपके पास, one two three four five six, ऐसे six, two plus six is equal to eight. Okay, तो नाउ आपको ये खुद से करना है। Thank you.